देखिए disadvantage शब्द आपका advantage से बना है मतलब के advantage का मतलब होता है फायदा, नफा, disadvantage का मतलब होता है नुकसान, हानी ठीक है तो इस छोटे से वीडियो में disadvantage शब्द को अच्छी तरह से समझ लेते हैं पैमाना है disadvantage, बोलने का, बोल करके मतलब less useful, कम फायदे मन्द हैं उसके लिए हम disadvantage यूज करते हैं मतलब के an unfavorable circumstance or condition that reduces the chance of success is called disadvantage इसके सनानिम साते हैं आपके loss, harm, deficit, dis economy, defect, fault and etc चलिए आगे हम इसका हिंदी में अर्थ भी देख लेते हैं, फिर sentences में यूज करके देखेंगे Welcome to educated desk, आपका educated desk पे स्वागत है, देखें, disadvantage का हिंदी में अर्थ होता है आपका हानी, नुकसान, अलाब, छटी, खराबी या त्रूटी और जब हम इसको sentences में यूज करेंगे तो पहला sentence आपका इस तरह से बनेगा कि what is disadvantage of not taking action on time मतलब सही वक्त पर action ना लेने का क्या नुकसान है, क्या हानी होता है, क्या नुकसान होता है और दूसरा example है आपका, you should differentiate between advantage and disadvantage, मतलब आपको नफा और नुकसान में फर्क कर लेना चाहिए, before investing money in mutual fund, मतलब mutual fund में money invest करने से पहले, तो पूरा sentence होगा, you should differentiate between advantage and disadvantage, before investing money in mutual fund, मतलब mutual fund में invest करने से पहले, तुम्हें नफा और नुकसान में फर्क कर लेना चाहिए, तो आपने डिस एडवांटेश अब का चित्र से समझ लिया है